पहला नंबर प्रश्न है, नागपुरी में नमक के का कहल जाला? तो नागपुरी में जो है नमक के का कहल जाला? तो इसको नोन कहल जाला। नागपुरी में नमक को क्या कहा जाता है? नोन कहा जाता है। तो दोस्तों आपका स्वागत है ad Jharkhand classes में और आप देख रहे हैं nagpuri practice set 3 जो 100 क्वेश्चंस के साथ आप देखेंगे। और अभी तक आप लोगों ने 100 क्वेश्चंस का दो सेट 1 और 2 इसका नहीं देखे हैं तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप अवश्य देख लेंगे। और नागपुरी लोक साहित्य, नागपुरी लोक संगीत, सारा का सारा बुक का निचोड़ बस वीडियो उसका डाला गया है, आप अपलोडेड है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। उसका पूरा बुक का, दोनों बुक का निचोड़ है और यह दोनों बुक का यह निचोड़ भी एक बुक आने वाला है नागपुरी लोक साहित्य और लोक संगीत का, तो वो बुक भी आपको अवेलेबल हो जाएंगे, ठीक है। चलिए तो आपका क्वेश्चन जो है स्टार्ट होता है। सेकंड नंबर प्रश्न है, मिर्चा ले प्रयोग होला। जो नागपुरी में मिर्चा को क्या कहा जाता है? तो नागपुरी में मिर्चा को कहा जाता है तीनों, यानी कि मरचाई, मिर्चाई, मिर्चा तीनों। बैल के का कहल जाला नागपुरी में? तो बैल को क्या कहा जाता है? तो गरु कहा जाता है। और गरु का स्त्रीलिंग का होता है गाय। नेक्स्ट 4 नंबर प्रश्न, छगरी छुआ के का कहल जाला? तो छगरी छुआ के का कहल जाला? ऑप्शन नंबर ए पठरू कहल जाला। क्या कहा जाता है? पठरू। अखरा में का होएला? तो अखरा में जो है क्या होता है? ऑप्शन नंबर ए रिझ रंग। क्या होता है? रिझ रंग। 6 नंबर प्रश्न है, नागवंशी राज परिवार कर अंतिम युवराज रहे। तो अंतिम युवराज कौन थे? नागवंशी राज परिवार कर अंतिम युवराज कौन थे? ऑप्शन नंबर बी गोपाल शरण नाथ शाहदेव, ठीक है। सब्जी के नागपुरी में का कहल जाला? तो सब्जी के नागपुरी में का कहल जाला? तो तियन कहल जाला, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट, महिला जो है, महिला के का कहल जाला नागपुरी में? तो महिला के नागपुरी में स्त्री या फिर जनानी या जनी कहा जाला। यानी कि देखिए इसमें जो है क और ग दोनों के दिया गया है, तो यानी कि ये पहला और दूसरा तीनों कहा जाता है नागपुरी में महिला को। ऐसे तो स्त्री कहा ही जाता है ना कि नागपुरी में जनानी होता है, ठीक है, और जनी होता है। नेक्स्ट जनाना और जनी। 9 नंबर प्रश्न है, बच्चा ले प्रयोग का होवेला? तो बच्चा लिए नागपुरी में का प्रयोग होता है? तो बच्चा ले प्रयोग होता है छुआ। नेक्स्ट 10 नंबर प्रश्न क्या कहता है? तो 10 नंबर प्रश्न जो है, 10 नंबर प्रश्न जो है क्या कह रहा है, देख लीजिए, लकड़ी के नागपुरी में का कहल जाला? तो लकड़ी के नागपुरी में कहल जाला ऑप्शन नंबर बी लकड़ी ही कहा जाता है, लेकिन लड़की को क्या कहा जाता है? छोड़ी कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट, और कोकता किसे कहा जाता है? डंडा को कहा जाता है। नेक्स्ट, नरम कर पर्यायवाची का होवेला? तो नरम का जो पर्यायवाची शब्द होता है लिबिर लिबिर होता है, ऐसे आप लिबड़ी सत्तू खाए होंगे। अंधार कर पर्यायवाची शब्द का होवेला? तो अंधार का जो पर्यायवाची शब्द होता है इंजोर होता है। नेक्स्ट, झूठा कर पर्यायवाची का होवेला? तो झूठा का जो पर्यायवाची शब्द होता है लूचा होता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। नाटा कर पर्यायवाची शब्द का होवेला? नाटा, नाटा तो भुटका होता है, नाटा कर पर्यायवाची शब्द भुटका, ऑप्शन नंबर ए।
कपड़ा कर पर्यायवाची का होवेला? तो कपड़ा का जो पर्यायवाची होता है लुगा, झूला, फाटा होता है। नेक्स्ट 16 नंबर प्रश्न है, नागपुरी भाषा का नाम बाजल गायक कौन है के? नागपुरी का जो है कौन नागपुरी भाषा कर नाम बाजल गायक है कई? तो ये जो है मुकुंद नायक है। इनको मुकुंद नायक को पद्मश्री कब मिला है? मुकुंद सुकुंद 16 याद रखिएगा, सुकुंद से 16, ठीक है। आपको ट्रिक जब झारखंड का क्लास कराया जा रहा है मैप से, उस क्लास को कभी मिस मत कीजिएगा। जितने भी क्लास आ रहे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइम निकाल कर आ रहे हैं, बिकॉज मेरे पास भी, मैं भी जॉब करता हूँ, मेरे पास भी समय नहीं होते हैं, तो आप लोग के लिए ही एक दोस्त आजकल बोल रहे थे सर आपका क्लास नहीं आ रहा है 2-3 दिन से, तो अधिक काम हो जाते हैं ना, तो अलग ही माइंड हो जाते हैं, ठीक ना, तो समय नहीं मिल पाते हैं, तो बहुत ही मुश्किल से समय निकाल कर ये क्लास कराया जाता है आप लोग को, ठीक है। और सारा क्लास फ्री है, मुझे पैसा कमाने का कोई नहीं है, बस आप लोग पढ़ाएं, बस वही है, ठीक ना। आप लोग मेहनत कीजिए, अच्छे से जल्दी सक्सेस हो जाइए। और बताइए भाई। चलिए 17 नंबर प्रश्न है, बेरा पूर्वे उगेला, ई वाक्य में बेरा का हक है, तो यह जो है संज्ञा है, क्या है? संज्ञा। नेक्स्ट 18 नंबर प्रश्न है, एक टोकरी फूल आना, ई वाक्य में टोकी कौन मैदका कर संज्ञा है के, तो टोकी जो है कौन मैदका कर संज्ञा है के, तो सी ऑप्शन नंबर सी समूहवाचक संज्ञा है के, ठीक है, ऑप्शन नंबर। चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न है 19 नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, गुरु कर जो गुरु शब्द है स्त्रीलिंग बताऊं, गुरु, गुरु जो शब्द है तो गुरु शब्द का गुरुवाइन हो जाएगा, ठीक है। वो किताब पढ़त है, ई वाक्य में पढ़त का हक है, तो पढ़त क्या है, तो यह जो है जो पढ़त है वह क्या है, तो यह क्रिया है। नेक्स्ट छाही मतलब कि छाह कर विलोम का हुई, तो ये रौद यानी कि धूप होता है। छाह मतलब ठंडा, मतलब कि जो पेड़ का छाया में हम लोग आते हैं, छाया की तरह, और इसका जो विलोम होगा उल्टा होगा रौद यानी कि धूप होता है, ठीक है। नेक्स्ट ढांगा का विलोम यानी कि उल्टा शब्द का हुई, ढांगा यानी कि होता है, देख लीजिए यहाँ ढांगा यानी कि लंबा यानी ठुरका यहाँ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। गांव में स्थित सांस्कृतिक स्थल के का कहिना, तो इसको जो कहा जाता है क्या कहा, कहा जाता है, ऑप्शन नंबर सी अखड़ा कहा जाता है। नेक्स्ट नागपुरी राजकाज कर भाषा कब बनलक, तो ये जो है ऑप्शन नंबर बी 64 ईस्वी पूर्व में बना था। 25 नंबर प्रश्न है, नागपुरी भाषा कर पहिल व्याकरण कब छपलक, तो 1896 में। कौन? नागपुरी लोहरदगा, डायलेक्ट ऑफ the Nagpuriya, यही वाला, ठीक है। 26 नंबर प्रश्न है, नागपुरी कर भारतेंदु के, के कहल जाला, तो प्रफुल्ल कुमार राय को, और भारतेंदु हरिश्चंद्र धनीराम बख्शी को, ठीक है। नेक्स्ट 27 नंबर प्रश्न है, 1911 में बम्बई से छपक वाला काव्य संग्रह कौन है के, तो ये है नागपुरी फाग शतक। कौन सा है? नागपुरी फाग शतक। नेक्स्ट नंबर प्रश्न है, अम्बा पाकेला मीठा काया पाकेला तीता मुहावरा कर अर्थ का होवेला, यानी कि बूढ़ा बेरा बहुत तकलीफ होता है, बूढ़ा जब समय आता है तो बहुत ही तकलीफ होता है, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। 29 नंबर प्रश्न है, नागपुरी भाषा में लिंग और वचन कर मुताबिक नहीं बदलेला, तो नागपुरी भाषा में लिंग और वचन कर मुताबिक क्या नहीं बदलता है, तो ये जो क्रिया नहीं बदलता है, क्या नहीं बदलता है? क्रिया, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। 30 नंबर प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग।
लोक भाषा कौन भाषा की परिभाषित करेला, प्रभावित करेला? लोक भाषा कौन भाषा के प्रभावित करेला? तो ये जो है ऑप्शन नंबर ए साहित्य की भाषाओं को प्रभावित करेला। 31 नंबर प्रश्न है, नागपुरी में बहुवचन बनाए के लिए मूल शब्द का जोड़ल जाएला? तो मूल शब्द जो है ती यानी कि मन, मने, मनेक या सौब, सौभे, ये सब सारा चीज जोड़ा जाता है। ठीक है, अरे हम डिटेल नहीं बताना चाहते हैं, उसके बाद भी मुंह से निकल जाता है। ये तो जो सेट है ना इसमें डिटेल्स बताना ही नहीं है मुझे, ठीक ना। 32 नंबर प्रश्न है, नागपुरी में कौन ध्वनि प्रयोग विकल्प से होएला? नागपुरी का जो है कौन ध्वनि प्रयोग विकल्प से होएला? तो कौन ध्वनि का प्रयोग जो विकल्प से होता है? सारा, सारा विकल्प से, किसी का यूज नहीं होता है। ठीक है, ये स के बदले स होता है, ये न के बदले न होता है, इसके बदले क्या होता है आप कमेंट सेक्शन में करेंगे। ठीक है, 33 नंबर प्रश्न, अस्तित्व बोध कर उदाहरण बताऊं। अस्तित्व बोध कर जो उदाहरण क्या होता है ये बताइए। तो ऑप्शन नंबर इसका सही होता है मोर आबा बेस आहे, तो अस्तित्व वेद है। ठीक है, निश्चयात्मक बोध कर एक उदाहरण, जो इसमें निश्चय हो रहा है, निश्चित हो रहा है, निश्चित क्रिया कौन सा हो रहा है ये आपको निश्चय करना है। तो इसमें जो है मैं ओहे मोर आयो के, ठीक है, मतलब वही मेरे जो है माँ है, ठीक है ना, ये निश्चित कर रहा है। 35 नंबर प्रश्न, नागपुरी भाषा परिषद का संस्थापक सदस्य रहे, तो नागपुरी भाषा परिषद कर संस्थापक सदस्य कौन है? तो देख लीजिए 35 नंबर प्रश्न का जो है ऑप्शन नंबर ए जगतमणि महतो हो जाएंगे। 36 नंबर प्रश्न है, नागपुरी भाषा कर पहिल छपल व्याकरण कौन है के? तो पहिल छपल व्याकरण option number A notes on the Gawari dialect of the Lohardaga Chota Nagpur 1896। ठीक है, 37 नंबर प्रश्न है ना notes on the Gawari dialect of the Lohardaga Chota Nagpur का प्रकाशन दोबारा 1914 में हुआ था, याद रखिएगा। कौन नाम से करल गेलक? तो ये है देख लीजिए सदानी करके कुछ है, है ना, तो ये जो है इसका सदानी करके कुछ नाम है, आप लोग जल्दी छाटिए। तो इसका जो है grammar of the Nagpuriya Sadani language, grammar of the Nagpuriya Sadani language, इसी का दूसरा नाम बदलकर 1914 में प्रकाशित किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। वीडियो कैसा लग रहा है दोस्तों कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करेंगे, आप लोग के लिए बहुत ही मेहनत किया जाता है। नागपुरी में कारक कर कौन चिन्ह का प्रयोग नहीं करा जाएला? तो ने का। ठीक है, और ऐसे तो कारक 8 प्रकार के होते हैं, लेकिन प्रयोग साथ ही होता है, जो ने का नहीं प्रयोग होता है। एक 39 नंबर प्रश्न है, बछर यानी कि साल 1969 में नागपुरी भाषा में शोध करवैया मोनिका जॉर्डन कौन देश कर रहे हैं? तो मोनिका जॉर्डन थी, कहाँ के थी? यह जर्मनी की थी। कहाँ की थी? जर्मनी की, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट, स्वातंत्र्योत्तर नागपुरी साहित्य केकर रचना है के? तो ये जो है रचनाकार केकर है के? डॉक्टर राम प्रसाद। नेक्स्ट 41 नंबर प्रश्न, नागपुरी साहित्य कर और केकर रचना से मानल जाइला? तो केकर ओर से मानल जाइला? तो option number B Raghunath Nripati. Next 42 number प्रश्न, आधुनिक नागपुरी गद्य साहित्य कर विकास काल कब से कब तक मानल जाइला? तो कब से कब तक माना जाता है? इसका जो गद्य काल है ऑप्शन नंबर बी जो है सी 1860 ईस्वी से। ठीक है, 1860 ईस्वी से, इसका सही ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा।
नेक्स्ट 43 नंबर प्रश्न, हेठे देवल में से कौन नाटक गौतम बुद्ध और यशोधरा कर जीवन उपरे मार्मिक और गीत भरल नाटक है के? तो जो गीत भरल नाटक है के कौन है? ऑप्शन नंबर ये महादान। ठीक है, नेक्स्ट, नागपुरी शंख शंखनाद कर संपादक रहे। नागपुरी शंखनाद कर संपादक कौन रहे? नागपुरी शंखनाद कर संपादक रामजीत सेनापति। ठीक है, नागपुरी इलाका में कौन ठन ले दूसर तीसर शताब्दी ईसा पहले कर नाटकशाला भेटाए है? तो ये जो है नाटकशाला जो भेटाया है कब के? तो ये सीता बेंगा गुफा कर गुफा से मिला है। ठीक है, 46 नंबर प्रश्न है, नागपुरी निबंध कर कितना रूप हवेला? तो नागपुरी निबंध कर कितना रूप होता है? 3 रूप होता है। कितना? 3 रूप। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। 47 नंबर प्रश्न क्या कहता है देख लें। मंत्र केकर शक्ति हके? जो मंत्र है केकर शक्ति हके? तो मंत्र जो है ध्वनि कर शक्ति हके। नेक्स्ट 48 नंबर प्रश्न, मंत्र शक्ति के रूप में काम करेला? तो जो मंत्र शक्ति है कितने रूप में काम करता है? तो यह जो है दो रूप में काम करता है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, इसका सी आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर। ठीक है, 49 नंबर प्रश्न देखते हैं, कहानी साहित्य यानी कहानी साहित्य का जन्म कहाँ से होता रहे? तो जो है साहित्य का जो है जन्म कहाँ से होता है? तो ये लोक कथा से होता है। ठीक है, खुला रहे आपन गोटा देश दुनिया, ओड़े के लिए आकाश रहे, सुते के लिए हरियर भुइया और खाए के लिए अन्न धन, गरीब गेठी कांदा, प्रस्तुत कविता कौन नागपुरी कवि कर रचना है के? तो यह आप बता दीजिए। तो ऑप्शन नंबर बी वीरेंद्र कुमार महतो का है। ठीक है, इस प्रकार से प्रश्न आते हैं भाई। आप लोग को कविता का जो है पद याद रखने होंगे, थोड़ा ही पद का लास्ट वाला याद कर लीजिएगा, वो ट्रिक है। वो ट्रिक भी आपको जब बनकेवरा भागवन कविता का आप पूरा वीडियो देखिएगा ना, जो विश्लेषण किया गया है हिंदी में, वो उसमें आपको पता चल जाएगा। ठीक है, तो 51 नंबर प्रश्न जो है ऑप्शन नंबर सी जो हो जाएगा, निम्नलिखित समूहों में से कौन समूह केवल क्षेत्रीय भाषा का है? ऑप्शन नंबर सी नागपुरी, खोरठा, पंचपरगनीय, कुरमाली। नेक्स्ट 52 नंबर प्रश्न, दक्षिणी झारखंड की क्षेत्रीय भाषा में सबसे अधिक बोले वालों की संख्या जो है कितनी है? तो ऑप्शन नंबर बी नागपुरी की। ठीक है, 53 नंबर प्रश्न है, प्राचीन नागपुरी के उद्भव का अनुमानित काल माना जाता है। क्या अनुमानित काल माना जाता है? तो ऑप्शन नंबर ए 8वीं से 11वीं शताब्दी तक। नेक्स्ट नंबर प्रश्न है, 54 नंबर प्रश्न क्या कहता है? 54 नंबर प्रश्न है, आधुनिक नागपुरी का उद्भव काल माना जाता है। आधुनिक नागपुरी का उद्भव काल किसे माना जाता है, कब माना जाता है? तो ये जो 14वीं से 16वीं शताब्दी तक माना जाता है। 55 नंबर प्रश्न है, नागपुरी भाषा पर थोड़ा थोड़ा प्रभाव पड़ा है, कब और कैसे? ठीक है, तो ऑप्शन नंबर जो है इसका हो जाएगा डी, सभी भाषाओं पर, खोरठा, कुड़ुख, मुंडारी और सीमा पार भाषाओं पर। ठीक है, तो चारों हो जाएगा। 56 नंबर प्रश्न है, नागपुरी भाषा ने प्रभावित किया है। नागपुरी भाषा किसे प्रभावित किया है? सभी को। ठीक है, 57 नंबर प्रश्न है, पिछले कितने वर्षों के मध्य हुए शोध कार्यों के परिणाम स्वरूप नागपुरी भाषा के व्याकरण की रचना हुई है?
तो ये जो व्याकरण की रचना हुई है कब से कब तक हुई है? ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा, ठीक है, पिछले 50 वर्षों के। 58 नंबर प्रश्न है, मनुष्य अपने मन के भावों को स्पष्ट रूप से व्यक्त करता है किस माध्यम से, है ना? तो किस, तो भाषा से ना, भावों को स्पष्ट क्लियर करता है भावों से, ठीक है। 59 नंबर प्रश्न, संपूर्ण विश्व में लगभग कितनी भाषाएं बोली जाती है? तो 3000। कितनी? 3000, ठीक है। 60 नंबर प्रश्न, अपने देश भारत में बोली जाने वाली भाषाओं की संख्या कितनी है? देश में, सिर्फ अपने देश में, तो डी 1618, ठीक है, 1618। संसार सोलह, इकसठ नंबर प्रश्न, संसार की सभी भाषाओं को कितने परिवार में बांट, बांट कर रखा गया है? तो ये जो है कितने परिवार? 18 परिवार में बांट कर रखा गया है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न, नागपुरी किस परिवार की भाषा है? नागपुरी जो है किस परिवार की भाषा है? तो ये भारोपीय आर्य आर्य भाषा परिवार की भाषा है। 63 नंबर प्रश्न, झारखंड की जनजातीय भाषाओं को रखा गया है किसमें? ऑप्शन नंबर सी द्रविड़ भाषा परिवार में। भारत ने किस लिपि का आविष्कार किया था? तो भारत ने किस लिपि का आविष्कार किया था? ब्राह्मी लिपि का। और ब्राह्मी लिपि से ही कौन सा लिपि? देवनागरी लिपि निकली हुई है। ये, ये भी प्रश्न पूछा जा चुका है। देवनागरी लिपि का विकास किससे हुआ है? तो देखिए ब्राह्मी लिपि से। नेक्स्ट प्रश्न 66 नंबर प्रश्न है, नागपुरी भाषा की वर्तमान लिपि कौन है? तो ये देवनागरी है, ठीक है। नागपुरी वर्णमाला के अंतर्गत कितने वर्ण कर प्रयुक्त होता है? तो पता नहीं क्यों 35-35 देता है, 8 और 25 होता है, सभी जगह 33 होता है, ठीक है। व्याकरण पढ़िएगा तो पता चल जाएगा। देवनागरी लिपि के कितने वर्णों का प्रयोग प्रायः नागपुरी भाषा लेखन में नहीं की जाती है? तो कितने भाषा का लेखन में नहीं उपयोग होता है? तो 12, लगभग 12, ठीक है। नेक्स्ट 69 नंबर प्रश्न, निम्नांकित में से देवनागरी वर्णमाला के किस वर्ण समूह का प्रयोग नागपुरी के अन्य वर्णों में वैकल्पिक रूप से परिवर्तित हो जाता है? ठीक है ना, मतलब कि वह परिवर्तित हो जाता है। तो ये सारे, यह जो है ज में परिवर्तित हो जाता है, वह ब में, ज्ञ गे य में, री, ये जो री है ओनली री में, ये छ है, अक्षर जो है ये छ में, ख में, ठीक है, और ये तलाबी स जो है नॉर्मल स में, मतलब सारा का वैकल्पिक रूप है, इसलिए ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। 70 नंबर प्रश्न है, नागपुरी में व का ब रूप हो जाता है कब? नागपुरी में व का जो है ब रूप हो जाता है कब? तो ये जब वह शब्द, जब वह प्रारंभ में आता है तब, ठीक है। नागपुरी में ऋषि शब्द लिखा जाता है इस रूप में, ऋषि किस रूप में लिखा जाता है? तो ये, ये वाला, ठीक है। नागपुरी 72 नंबर प्रश्न है, नागपुरी में रक्षा शब्द लिखा जाता है किस प्रकार? तो रक्षा है ना, ये छा के बदले क्या होता है? ये छ वाला छा हो जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा, यानी कि ये रक्षा हो जाएगा। नेक्स्ट, हिंदी के ज्ञान शब्द को नागपुरी में लिखा जाता है, हिंदी के ज्ञान शब्द को नागपुरी में लिखा जाता है, ऑप्शन नंबर बी ज्ञान, है ना, क्या लिखा जाता है? ज्ञान। नेक्स्ट, 74 नंबर प्रश्न, नागपुरी में यज्ञ शब्द का रूप होता है। यज्ञ नागपुरी में जग हो जाता है, क्या होता है? जग, है ना, क्या हो जाता है? जग। ऑप्शन नंबर सी जग, ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा ये। नागपुरी में दुख व्यक्त करने के लिए विस्मयादि बोधक शब्द है कौन सा? तो ये जो है ऑप्शन नंबर ए ओहो, ठीक है। 76 नंबर प्रश्न है, शारीरिक पीड़ा को व्यक्त किया जाता है किस प्रकार? शारीरिक पीड़ा को व्यक्त किया जाता है ये आ से करके, ठीक है, आ ना। नेक्स्ट चलिए अब चलते हैं 77 नंबर प्रश्न की ओर। अफसोस और पश्चाताप व्यक्त करने के लिए नागपुरी भाषा में विस्मयादि बोधक शब्द है कौन कौन से? तो ये जो है ओहरे, ठीक है। और 78 नंबर प्रश्न जो है, ऊ खाए के पढ़े जाइला वाक्य में खाए के क्या है? तो यह पूर्वकालिक क्रिया है, यानी कि क्रिया करके, है ना, क्रिया करके वह काम कर रहा है, तो that's the पूर्वकालिक क्रिया। 79 नंबर प्रश्न है, ऊ रंगल सियार के वाक्य में रंगल कहा के, तो यह विशेषण है। फड़फड़िया, है ना, फड़फड़िया क्या है? तो यह क्रिया विशेषण या फिर विशेषण है, विशेषण है। फड़फड़िया क्या है? विशेषण है। नेक्स्ट, चेठगर शब्द नागपुरी व्याकरण के अनुसार का होवेला? तो चेठगर, चेठगर क्या बता रहा है? विशेषता बता रहा है। गड़गड़िया जो शब्द का अर्थ होता है, तो गड़गड़िया का जो शब्द होता है कि बहुत ढालू रास्ता, है ना, गड़गड़िया यानी कि बहुत ढलान वाला रास्ता को गड़गड़िया कहा जाता है। सुईत के यानी कि यह क्या है? यानी कि सोने के बाद। सुईत के का अर्थ होएला? तो सोने के बाद। उमन, उमन का अर्थ क्या होता है? यानी कि वे लोग, है ना, उमन का अर्थ क्या होता है? वे लोग, ठीक है, वे सब या वे लोग। 85 नंबर प्रश्न है, छोड़ा मने कर अर्थ का होला? तो छोड़ा मने कर अर्थ जो होता है क्या होता है? किशोर बच्चे सब, ठीक है। 86 नंबर प्रश्न है, नागपुरी भाषा में मूड़ लगाकर गिनती करल जाता है किस चीज का? तो मुंडी से गिनती किया जाता है, ऑप्शन नंबर बी जानवर लोग का, ठीक है। नेक्स्ट, नागपुरी में एगो शब्द अर्थ है, नागपुरी के एगो शब्द का अर्थ क्या है? यह ऑप्शन नंबर सी एक होता है। नेक्स्ट नंबर प्रश्न है, नागपुरी में स्वर वर्णों की कुल संख्या कितनी होती है? ऑप्शन नंबर डी 7 होती है ना। यहाँ देखिए 7 नहीं होती है, ये, ये गलत दे दिया है, यहाँ 8 होता है, ठीक है, 8 प्लस 25 होता है, तभी तो आपको 33 पूरेगा, है ना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। अंग कैसा है, कैसा वर्ण है, अंग कैसा वर्ण है आप लोग बताइए। तो ये जो है स्वर वर्ण है। नेक्स्ट प्रश्न, नागपुरी में व्यंजन वर्ण की कुल संख्या कितनी है? व्यंजन वर्ण की कुल संख्या कितनी है? तो ये आपका 28 नहीं है, 25 है। नेक्स्ट प्रश्न, नागपुरी में स्पर्श वर्णों की कुल संख्या कितनी है? स्पर्श वर्ण, है ना, स्पर्श वर्ण की संख्या जो है कितनी है? तो ये है ऑप्शन नंबर ए 23, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न, बानवे नंबर, बानवे नंबर प्रश्न है, नागपुरी में अंतस्थ वर्णों की कुल संख्या कितनी है? तो कितनी है? ये है 4, ठीक है, 4। उष्म वर्णों की संख्या कितनी है? उष्म वर्णों की संख्या जो है कितनी है? तो ये है 4 है। उष्ण वर्णों की भी संख्या कितनी है? 4 है। आयोगवाह, आयोगवाह वर्णों की संख्या कुल संख्या कितनी है? आयोगवाह वर्णों की जो कुल संख्या है ऑप्शन नंबर 1 है। ठीक है, नागपुरी वर्णमाला में कितने वर्णों की वृद्धि हुई है? नागपुरी वर्णमाला में कितने वर्णों की वृद्धि हुई है? तो कोई भी वृद्धि नहीं हुई है। नेक्स्ट, नागपुरी में अघोष ध्वनियों की कुल संख्या कितनी है? तो अघोष ध्वनियों की जो कुल संख्या है 10 है। और अघोष नागपुरी में भाषा में, नागपुरी भाषा में घोष ध्वनियों की कुल संख्या कितनी है? तो घोष ध्वनि का भी कुल संख्या कितना है? 10 ही है। और घोष को ही क्या बोला जाता है? सघोष बोला जाता है। ये चीज़ आप याद रख लीजिएगा और कंफ्यूज मत होइएगा। ठीक है, 98 नंबर प्रश्न है, नागपुरी भाषा में अल्प प्राण ध्वनियों, ध्वनियों की कुल संख्या कितनी है? अल्प प्राण ध्वनियों की कुल संख्या 10 होती है। महाप्राण यानी नागपुरी भाषा में महाप्राण ध्वनियों की कुल संख्या कितनी होती है? ऑप्शन नंबर बी यानी कि 10। तो आप देखिए यहाँ घोष, ठीक है, आपको एक नोट बना लेते हैं जो आपको याद रहेंगे। ठीक है, घोष, घोष या फिर सघोष दोनों एक ही है, या अघोष, अघोष, अल्प प्राण, महाप्राण, सभी की कुल संख्या कितनी है? 10 है, याद रहे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट और लास्ट प्रश्न, ये practice number set practice, practice set 3 का लास्ट है। नागपुरी में ह्रस्व स्वर या एक मात्रिक ध्वनियों की कुल संख्या कितनी है? तो इसकी संख्या कितनी होती है जल्दी बताइए, ये आप कमेंट सेक्शन में कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों जरूर कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, क्योंकि ये जो समय है ये आप लोग के लिए दिया जाता है। धन्यवाद वॉचिंग फॉर this video.